Good evening everyone. I hope कि आप अपने एग्जाम की तैयारी बहुत ही डेडिकेशन से कर रहे होंगे। दोस्तों, आज का जो वीडियो है ये बहुत ही खास वीडियो है उन स्टूडेंट्स के लिए जो किसी ना किसी shorthand के एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं। और सबसे जो मेरा वीक पॉइंट था ट्रांसक्रिप्शन, क्योंकि सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम अगर हम shorthand के स्टूडेंट को कहें तो उनको ये लगता है कि ट्रांसक्रिप्शन बहुत वीक है, लिख तो मैं लेता हूँ लेकिन उसको पढ़ा नहीं जाता या उसको ट्रांसक्राइब नहीं किया जाता, या फिर ट्रांसक्राइब करने के बाद मिस्टेक्स बहुत आती हैं। तो ऐसा ही कुछ मेरा चल रहा था ट्रांसक्रिप्शन के मामले में, और जो मेरा सबसे वीक पॉइंट था मैंने उसको सबसे स्ट्रॉन्ग पॉइंट बनाया, क्योंकि हमें चेक करना पड़ेगा कि कौन सा सबसे ज़्यादा वीक पॉइंट है और किसमें हमारी स्ट्रेंथ ज़्यादा है। मान लीजिए कि आप बहुत अच्छा लिख लेते हैं और ट्रांसक्रिप्शन की स्पीड कम है, तो फिर आपको ट्रांसक्रिप्शन की स्पीड पे काम करना पड़ेगा। लेकिन अगर आप उसको रीड आउट नहीं कर पा रहे हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपकी ट्रांसक्रिप्शन वीक है, इसका मतलब ये है कि कहीं ना कहीं जो आपकी आउटलाइंस हैं उसमें अभी वो ग्रिप नहीं है, या फिर अभी आपका वो वोकेबलरी पार्ट उतना स्ट्रांग नहीं है। तो इस तरह की, क्योंकि देखिए बेसिक जो शुरुआत है, मान लीजिए आपको कोई चीज टाइप करनी है तो उसका पहला स्टेप है बहुत अच्छे से लिखना, और वो रीड आउट कब होगा? जब वो अच्छे से लिखा होगा। जैसा कि हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था कि अपनी स्पीड को कैसे इंक्रीज करें। आज हम डिस्कस कर रहे हैं कि ट्रांसक्रिप्शन को कैसे अच्छा किया जाए, कैसे स्पीड से किया जाए और कैसे एक्यूरेसी बढ़ाई जाए। तो सबसे पहले पॉइंट वाइज पॉइंट समझते हैं। सबसे पहला जो पॉइंट है, मान लीजिए कि आप जैसे shorthand की कॉपी पे जब आप डिक्टेशन को लिख लेते हैं, और डिक्टेशन को लिखने के बाद नो डाउट कई बार कोई ऐसा मुश्किल वर्ड आ जाता है या फिर कोई ऐसा वर्ड जिसकी आउटलाइन हमारे से या कोई नेम हो गया, तो बहुत बार हम उसको बीच में या तो गैप दे के लिख ले, मतलब उसमें गैप छोड़ देते हैं shorthand writing में, और कई बार हम उसमें गैप भी नहीं देते। तो सबसे पहली चीज मैं आपको कहूंगा कि आप थोड़ा सा हल्का सा वहां पे गैप मेंटेन करें, जहां भी थोड़ा सा डाउट आ रहा है वहां हल्का सा shorthand लिखने में गैप मेंटेन करें। और दूसरी चीज, हम जब नॉर्मली लिखते हैं, जब हम नॉर्मल स्पीड पे लिखते हैं जो हमारी स्पीड है, तब तो हमारी आउटलाइन में बहुत ज्यादा गैप नहीं आता है। लेकिन जब हम अपनी जो नेचुरल स्पीड है उससे ज्यादा स्पीड पे लिखते हैं तो हमारी जो आउटलाइंस है उसमें या तो गैप आने लगता है, या फिर हमारी जो shorthand की आउटलाइंस है, हम बार-बार स्टूडेंट्स आपस में डिस्कस करते हैं कि आउटलाइन बिगड़ गई, लिखा तो गया बट आउटलाइंस बिगड़ गई। इसका मतलब क्या है कि आपकी एक तो स्पीड अभी कम है, तो सबसे पहले तो अपनी स्पीड को इंक्रीज करना पड़ेगा। दूसरी चीज, अगर आप ठीक-ठाक लिख पा रहे हैं तो उस गैप को मेंटेन करने की कोशिश कीजिए, आपकी आउटलाइंस में बहुत ज़्यादा गैप नहीं होना चाहिए। और कुछ स्टूडेंट्स को मैंने नोट किया है कि वो एक ही कॉपी में दो दो लाइन मारते हैं, यानी कि कुछ स्टूडेंट बीच में एक लाइन मार लेते हैं, कुछ स्टूडेंट क्या है, एक लाइन इधर एक लाइन इधर, उनको लगता है कि अगर इतने कम कम में फटाफट लिखा जाएगा तो शायद जल्दी लिखा जाता है, तो ऐसा नहीं है। इससे एक हैबिट बन गई वो अलग बात है, अगर आप उसको चेंज नहीं कर पा रहे वो अलग बात है, बट एक ही लाइन बहुत होती है, दो लाइन मारने की उसमें जरूरत नहीं होती है। दूसरा पॉइंट क्या है कि आप अगर कॉपी में लाइन मारे, ये तो किसी स्टूडेंट की कॉपी है, अगर आप कॉपी में लाइन मारे यहाँ पे तो कोशिश करें रेड पेन से लाइन मारें, ब्लू पेन से अगर आप लिखते हैं तो ब्लू से इस पे लाइन मत लगाएं। अगर आप ब्लैक पेन से लिखते हैं तो बीच में ब्लैक पेन से लाइन मत लगाएं, कोशिश करिए इस पे आप रेड पेन से लाइन लगाने की। और वो रेड पेन आपके फिर ट्रांसक्रिप्शन के टाइम भी काम आने वाला है। कैसे? जैसे अब जब आप डिक्टेशन को लिख लेते हैं, सबसे पहले तो थोड़ा सा गैप मेंटेन करिए जहां पे भी आपको लग रहा है थोड़ा सा डाउट है। दूसरी चीज, डिक्टेशन कंप्लीट करने के बाद कोशिश करिए उस गैप को फिल करने का। अगर आपको थोड़ा सा क्लैरिटी आती है उस आउटलाइन की, या फिर उसको आप लॉन्ग हैंड में भी लिख सकते हैं, क्योंकि एग्जाम में आपकी ये वाली कॉपी नहीं चेक होती है। बहुत सारे स्टूडेंट जो हैं, जो लर्निंग स्टेज पे होंगे उनको शायद नहीं पता होता, सीनियर स्टूडेंट को सभी को पता है कि ये वाली कॉपी चेक होने वाली नहीं है। तो आप वो गैप मेंटेन करिए, उसमें आउट बाद में जब कंप्लीट हो जाए तो उसमें लॉन्ग हैंड में भी लिख सकते हैं। और जब आप उसको ट्रांसक्राइब करने बैठे तो मैं आपको एक बहुत प्रो टिप देने वाला हूं। प्रो टिप क्या है कि अगर आपकी ट्रांसक्रिप्शन की स्पीड, मैं आपको किसी क्लास की बात नहीं कर रहा, मैं बात कर रहा हूं कि एग्जाम की। मान लीजिए किसी एग्जाम में 20 डब्ल्यूपीएम ट्रांसक्रिप्शन की स्पीड रिक्वायर्ड है, कहीं पे ट्वेंटी से भी कम है, कहीं पे इससे भी ज्यादा रिक्वायर्ड होती है। तो जितनी आपकी ट्रांसक्रिप्शन की नेचुरल स्पीड है, नेचुरल स्पीड का मतलब कि अगर 400 वर्ड्स है आप उसको 20 मिनट्स में टाइप कर पाते हैं तो आपकी स्पीड 20 हुई। अगर आप उसको और ज्यादा स्पीड से कराते हैं तो उसी हिसाब से आपकी जो स्पीड है वो बढ़ती चली जाती है। तो अगर मान लीजिए किसी एग्जाम में 20 डब्ल्यूपीएम ट्रांसक्रिप्शन रिक्वायर्ड है और आपकी स्पीड 35 40 के अराउंड है, तो उस केस में मैं आपको कहूंगा कि आप जो डिक्टेशन है उसको पहले पूरा रीड आउट करिए। आप एग्जाम में अदर एस्पायरेंट्स को मत देखिए कि कौन टाइप करना शुरू कर चुका है, किस कौन आपसे आगे निकल चुका है। मैं आपको एक चीज श्योरिटी से कहता हूं कि अगर आपने उसको रीड आउट कर लिया और आपकी स्पीड अच्छी होनी चाहिए, ये नहीं कि आपकी 20 डब्ल्यूपीएम की ट्रांसक्रिप्शन रिक्वायर्ड है और आपकी 20 ही है या 25 है, तब ये रिस्क बिल्कुल ना लें, फिर अपना सीधा आप उसको टाइप करना शुरू कर दें। इन केस आपकी ट्रांसक्रिप्शन स्पीड उससे डबल है तो डेफिनेटली आपको पहले पूरे पैसेज को रीड आउट करना चाहिए। अगर उसमें जो मान लीजिए वर्ड्स हैं बहुत ज़्यादा नहीं है, जैसे मान लीजिए एसएससी का एग्जाम होता है, वहाँ 800 1000 वर्ड होते हैं और हमारी स्पीड के हिसाब से हम तय कर सकते हैं कि हमें उसको रीड आउट करना है या नहीं करना है। मेरा जो खुद का एक्सपीरियंस था, मैं हमेशा पैसेज को, मैंने जो सीनियर स्केल का एग्जाम जो Punjab and Haryana high court का क्रैक किया था, 25 मिनट्स उसके ट्रांसक्रिप्शन के थे 500 वर्ड, यानी कि 20 डब्ल्यूपीएम की रिक्वायरमेंट थी, और मैंने उसको कम से कम 5 मिनट पूरी जो डिक्टेशन है उसको लिखने के बाद उसको रीड आउट करने में लगाए। मेरे पास 20 मिनट बचे थे और जब मैंने शुरू किया, मेरे से मैक्सिमम स्टूडेंट मेरे से बहुत आगे थे, बहुत सारा टाइप कर चुके थे, लेकिन जब मैंने उसको पढ़ने के बाद टाइप किया और जब मैंने कंप्लीट किया तब तक वो स्टूडेंट टाइप कर रहे थे। इसका मतलब क्या है कि जब आप पढ़ने के बाद टाइप करते हैं तो आपकी जो स्पीड की कवरेज है वो नेचुरली बेटर हो जाती है, जितना आपकी वैसे आएगी उससे भी ज्यादा आपकी स्पीड आ सकती है। तो आप ये काम कर सकते हैं और ये सभी के लिए नहीं है, अपनी परिस्थिति के हिसाब से इसको आप मोल्ड कर सकते हैं। और उसके बाद सपोज करिए आप ट्रांसक्रिप्शन करने बैठते हैं और जब आपको मान लीजिए किसी वर्ड पे डाउट आता है तो कोशिश करिए जिस रेड पेन से आपने बीच में लाइन लगाई है उसी रेड पेन से आप उसको राउंड मत करिए। हम बहुत बार करते हैं कि उस वाले वर्ड के ऊपर पूरा गोला लगाने की कोशिश करते हैं, तो आप ऐसा ना करें। अगर आपके पेन का कलर लिखे हुए पेन के कलर से अलग होगा, आप उसके नीचे बिल्कुल हल्का सा अगर मार्क भी कर देंगे तब भी आपको बाद में चेक करने में आपको पता चल जाएगा कौन कौन से पॉइंट पे कहां कहां पे वर्ड में डाउट है या कोई वर्ड रह गया है, आप उसको इजीली फाइंड आउट कर पाएंगे। तो आप इस चीज का ध्यान रखेंगे। और क्या करेंगे, जब आपकी ट्रांसक्रिप्शन कंप्लीट हो जाए, हम बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं, जैसे ही कंप्लीट हुई कॉपी को साइड में रख दिया और फिर हम स्क्रीन पे पढ़ने लगते हैं। आप कोशिश करिए, आपके पास अगर सफिशिएंट टाइम बचा है तो कॉपी को मैच करिए, कॉपी को आपकी जो स्क्रीन है उससे बिल्कुल मैच करिए, एक एक वर्ड फटाफट से आप उससे, क्योंकि कई बार ऐसा होता है जब हम ट्रांसक्राइब करते हैं तो एक जैसे वर्ड ऊपर नीचे वाली लाइन में होने के कारण बहुत बार हमारी लाइन छूट जाती है और हमें पता ही नहीं चलता, हमें लगता है हमने पूरा कर लिया, बट कहीं ना कहीं वो एक लाइन मिस हो जाती है और फिर हमें वो बाद में रिजल्ट आने के बाद में ही पता लगता है कि मेरा सिलेक्शन क्यों नहीं हुआ। तो आप इस चीज का ध्यान रखें। और एक चीज क्या ध्यान रखें कि जब आपको कोई आउटलाइन समझ में नहीं आ रही है, आपसे नहीं पढ़ी जा रही है, सबसे पहले तो आप उसके ऊपर बहुत ज्यादा समय व्यर्थ ना करें, अपनी ट्रांसक्रिप्शन को कंप्लीट करने का प्रयास करें पहले। जब वो कंप्लीट हो जाए तब आपके जो डाउट्स हैं या कोई लेफ्ट वर्ड है या कुछ भी है, आप उसको बाद में चेक करें। और अगर आपसे मान लीजिए कोई आउटलाइन नहीं पढ़ी जा रही है तो आप कोशिश करें, वावल्स आपने सीखे होंगे शुरू में, अभी मैंने लास्ट वीडियो में बताया कि बहुत सारे वावल्स नहीं लगाने हैं, लेकिन आप प्लेस जो है किसी भी वर्ड का प्लेस आप मैक्सिमम ठीक बनाते हैं, रेयर ही कोई गलत होता होगा, तो आप उस प्लेस के हिसाब से वहां वावल पुट करके, अगर आपने नहीं भी लगाया है तो कोशिश करिए वहां सेकंड प्लेस का है तो आप कोशिश करिए कि उस पे वावल पुट करके, मान लीजिए लाइन से ऊपर है, लाइन से ऊपर फर्स्ट प्लेस के कौन कौन से वावल हैं, अगर मैं इस जो मैंने आउटलाइन बनाई है नहीं पढ़ी जा रही है, अगर मैं ये वावल लगाता हूं तो ये क्या वर्ड बन सकता है। अगर थ्रू द लाइन लिखा है, कट द लाइन लिखा है, तो थर्ड प्लेस का उस पर वावल पुट करके देखिए, आपको समझ में आने लगे अच्छा ये वर्ड हो सकता है, सेंटेंस से भी आपको थोड़ी थोड़ी फिर उससे समझ आने लगेगी। तो आप इसको भी अप्लाई कर सकते हैं। मैं आपको बहुत ही बहुत ही रिसर्च, मतलब ये मान लो कि जो मैंने खुद पर्सनली एक्सपीरियंस किए हैं, मैं सिर्फ आपसे वो शेयर कर रहा हूं, मैं कोई पॉइंट्स लिख के नहीं बैठा हूं। जो मुझे लगता है कि ट्रांसक्रिप्शन लिखने से लेके और जब हम shorthand writing कर लेते हैं वहां से लेके और जब तक हम ट्रांसक्रिप्शन से उठते हैं, ये बीच के सारी जो प्रोसेस है, अगर आप इसको प्रॉपरली फॉलो करेंगे, एक तो ट्रांसक्रिप्शन की स्पीड बढ़ेगी, एक्यूरेसी बढ़ेगी और बहुत आपको फायदा मिलने वाला है। और क्या ध्यान रख सकते हैं हम, जैसे मान लीजिए जब मेरा एग्जाम था, क्योंकि मैंने सारे जितने भी एक्सपेरिमेंट किए हैं, मैंने अपने इस Punjab and Haryana high court के एग्जाम के लिए ही मैंने मैक्सिमम एक्सपेरिमेंट किए, ढेर सारी ज्वाइनिंग की, ढेर सारे प्रैक्टिस की, बहुत सारी वोकैबुलरी, बहुत सब कुछ किया। और एक चीज और की, मैं मुझे प्रॉब्लम आती थी जब मैं इस तरह से कॉपी को इस तरह से नीचे रख के और टाइप करता था तो मुझे दिक्कत आती थी, बार बार इधर देखना, बार बार उधर देखना। तो इसके लिए मैंने क्या किया, मुझे कोई अल्टरनेट नहीं मिल रहा था। ये जो मेरा कार्डबोर्ड है, ये कार्डबोर्ड उस टाइम का है, आज से लगभग छह सात साल पहले जब Punjab and Haryana high court का मैंने एग्जाम क्रैक किया था, तो मुझे इस तरह का कुछ भी मिल नहीं रहा था कि मैं इस तरह से स्टैंड कर पाऊं किसी और इस पे कॉपी को रख पाऊं। तो मुझे इतना पूरा कार्डबोर्ड लेने की जरूरत पड़ी, क्योंकि ये इस तरह का भी मार्केट में नहीं मिलता था। तो मैंने इसके पीछे जो एक स्टैंड होता है, स्टैंड किस चीज का, जैसे हम कोई फोटो रखते हैं घर पे स्टैंड लगा के, तो मैंने ये स्पेशल बनवा के और प्रैक्टिस की, इससे मेरी स्पीड बहुत बढ़ गई। अब एक सवाल ये आता है कि एग्जाम में कार्डबोर्ड ले जाना है अलाउ होता है या नहीं होता है। तो फिर बाद में, शुरू में तो मुझे वो नहीं मिला, मैं ढूंढने तो ये गया था, मैंने अपने शहर की हर एक जो बुक शॉप है उस पर मैंने इस तरह का कार्डबोर्ड उनसे मांगा कि इतने साइज का कार्डबोर्ड आता है, लेकिन तब मुझे नहीं मिला, तब मैंने वो बनवाया था। लेकिन बाद में ये कार्डबोर्ड इस साइज का आने लगा और हम इस पे कॉपी को इजीली इस पे लगा के और हम इस पे प्रैक्टिस कर सकते हैं। अगर एग्जाम में नहीं भी ले जाने दिया जाता है तो हम अगर रूटीन में इस पे प्रैक्टिस करते हैं तो डेफिनेटली हमारी जो एक हैबिट बन जाती है कि फटाफट इधर से इधर ट्रांसक्राइब करने की, तो उससे हमारी स्पीड बढ़ जाती है। मान लीजिए एग्जाम में हमें नहीं भी ले जाने दिया जाता ये वाला कार्डबोर्ड, तो फिर हम कॉपी से भी हमारी स्पीड बहुत ज्यादा बढ़ के आएगी, क्योंकि हमें हैबिट हो चुकी है, तो हमें बहुत अच्छे से प्रैक्टिस हो चुकी होगी और हमारी स्पीड बहुत बढ़ चुकी होगी। तो ट्रांसक्रिप्शन को लेके ये सारी चीजें हैं। और कुछ चीजें तो इस चीज पे भी मान लीजिए अगर हमारी अंडरस्टैंडिंग बहुत अच्छी नहीं है तो सबसे पहले तो देखिए, मैं हर एक वीडियो में आज तक जितने भी वीडियोस मैंने आपको गाइडेंस के दिए होंगे, मैंने हर एक वीडियो में ये जरूर बात की है कि आप अगर कंसंट्रेशन से लिखेंगे तो आपसे आपका लिखा हुआ बहुत अच्छे से पढ़ा जाएगा। लेकिन कहीं भी कंसंट्रेशन लूज होती है, सेल्फ कॉन्फिडेंस लूज होता है, तो डेफिनेटली आपको वहां पढ़ने में प्रॉब्लम आएगी ही आएगी। तो ट्रांसक्रिप्शन के जितने भी बेसिक सी चीजें हैं और बहुत प्रो टिप्स भी हैं, मैंने आपके साथ पूरा एक सिस्टमेटिक उसको शेयर किया है। एक टिप्स और एक जो मैंने खुद से अप्लाई किया, मान लीजिए कि जब आप चेक करते हैं, आप अपनी कॉपी से चेक करते हैं डिक्टेशन को, तो हम एरो की का इस्तेमाल करते हैं। तो एरो की का इस्तेमाल करते हैं तो हम एक एक अल्फाबेट पे मूव करते हैं। लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप एरो की को प्रेस करें तो कंट्रोल के साथ प्रेस करें, ताकि आप एक एक वर्ड पे मूव कर पाएं, एक एक अल्फाबेट पे नहीं। उससे आपका चेक करते टाइम समय बहुत ज्यादा आपका बचने वाला है। तो वीडियो थोड़ा सा लंबा हो रहा है, लेकिन मैं जो अपना अनुभव आपसे शेयर कर रहा हूं, अगर कोई चीज रह गई है तो रह जाएगी, तो फिर मुझे सेटिस्फेक्शन नहीं होगा। तो ये कुछ सारी चीजें थी जिसको अगर आप एक एक टिप को अपनाएंगे, प्रैक्टिस करेंगे, क्योंकि मैंने अपनी जर्नी में जितना भी कुछ सीखा है अभी तक, मैंने बहुत सारे वीडियोस shorthand की गाइडेंस के ऊपर बनाए हैं और बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो कहीं भी यूट्यूब पे इस तरह की गाइडेंस अवेलेबल भी नहीं है, और बहुत सारे जगह बहुत अच्छी अच्छी चीजें मुझे मिलती हैं, मैं भी वहां से सीखता हूं। बट आपको आपके लेवल के हिसाब से चेक करना पड़ेगा आज आप कहां स्टैंड करते हैं, आपकी स्ट्रेंथ क्या है, आपकी वीकनेस क्या है। आज जिस पॉइंट पे मैं आपसे बात कर रहा हूं, ये मेरी सबसे बड़ी वीकनेस थी, जिसको मैंने सबसे बड़ी स्ट्रेंथ बना के और फिर उस पर काम करके उसको सबसे अपनी मजबूत स्ट्रेंथ बना के तब मान लीजिए फिर उसके बाद मेरा सिलेक्शन हो गया था। क्योंकि हमें क्या चाहिए, सिलेक्शन ही तो चाहिए ना। तो अगर हमारा सिलेक्शन हो जाता है इन चीजों को अपना के, तो फिर बहुत ही हमें फायदा मिलता है। तो आप इन चीजों को सभी को अपनाइएगा। कोई आपको लगता हो इससे अलग भी कोई टिप हो सकती है या कुछ आपके मन में भी कोई सुझाव हो तो जरूर शेयर करिएगा। वीडियो लंबा है लेकिन जरूर देखिएगा, एक एक पॉइंट बहुत कीमती है। Wish you all the best, may God bless you.